दादा राम राम, कैसे हो? घर में सब कुशल है?
राम राम भैया, सब ठीक है। और बताओ कैसे आना हुआ?
क्या आपने अपना घोषणा पत्र ऑनलाइन भर दिया?
नहीं, का हर साल भरे का हुई है? पिछली साल तो हम भर के सीमित में जमा किया रहा, का यह साल भरे का है?
हाँ, इस बार गन्ना विभाग उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कोरोना महामारी को देखते हुए ऑनलाइन घोषणा पत्र भरने की व्यवस्था की है। अगर नहीं भरा तो इस वर्ष पर्चियां नहीं मिलेंगी।
ऊ कैसे? जरा हमहू को बताबो।
हाँ बिल्कुल, बहुत ही आसान तरीका है। सुनो, या तो अपने नज़दीकी जन सेवा केंद्र पर जाएं अथवा स्वयं भरें। Cane UP dot in website पर जाएं। इसके बाद आंकड़े देखें पर जाएं। कंप्यूटर पर ऊपर बाईं तरफ लिखे कैप्चा कॉलम को भरें। फिर अपना ग्राम का नाम, जिला, चीनी मिल व किसान चुनें। चेक करें आपका डाटा ही आया है, गलत तो नहीं है। तत्पश्चात एंटर रेवेन्यू डाटा पर क्लिक करें। इसके बाद सत्यापन के लिए अपना बैंक अकाउंट नंबर या आधार नंबर के अंतिम चार अंक दर्ज कर वेरीफाई करें। आधार कार्ड या बैंक पासबुक की कॉपी संलग्न करें। कॉपी संलग्न करने के बाद अपलोड के बटन पर क्लिक करें। संलग्न कॉपी का साइज 500 केबी का ही होना चाहिए, उससे अधिक नहीं होना चाहिए। खतौनी अपलोड करें। उसके बाद जिला, ब्लॉक, पोस्ट ऑफिस, तहसील, पुलिस स्टेशन, मजरा व मेंबरशिप वर्षों की संख्या भरकर सबमिट करें। यदि एक से अधिक खतौनी है तो भूमि विवरण में दूसरे खसरा नंबर के साथ डाटा भरें। भूमि विवरण में प्लॉट, खसरा नंबर, गाटा नंबर, गाटा क्षेत्रफल, शेयर प्रतिशत, आंशिक क्षेत्रफल, गन्ना क्षेत्रफल, प्रजाति, पौधा या पेड़ी एवं पेड़ी का क्षेत्रफल भर के ऐड डिटेल्स पर क्लिक करें। प्रोसीड पर क्लिक करें। बस भर गया आपका घोषणा पत्र।
अरे ये तो बहुत ही आसान है। हम आज ही अपना घोषणा पत्र भरी हैं और अपने पड़ोसी किसान भैयन से भी बताई हैं। सुपरवाइजर भैया, आपका बहुत ही बहुत धन्यवाद जो आप समय समय पर जानकारी दे के हम लोगन की सहायता करत हो।